हेलो फ्रेंड्स, केमिस्ट्री के PART-2 को लेकर हम आ चुके हैं, जिसमें हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं रेलवे के प्रीवियस ईयर के सबसे अधिक बार पूछे गए रसायन शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए बिना समय गंवाए अपने सेशन को शुरू करते हैं। A lot to do, a lot to know. चलिए शुरू करते हैं अपने इस सेशन को। अपने इस सेशन का पहला सवाल है कि कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन क्या करेगा भाई? लिटमस के साथ कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन का क्या होने वाला है? तो ध्यान रखना है कि कॉपर सल्फेट क्या करता है, नीले लिटमस को लाल रंग में परिवर्तित कर देता है। ये बहुत बार रेलवे ने पूछा है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कॉपर सल्फेट क्या करता है, तो नीले लिटमस को लाल रंग में परिवर्तित कर देता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अपना अगला प्रश्न है कि निम्न में कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है, मतलब कौन जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है। तो ध्यान रखना है प्लूटोनियम, थोरियम, टाइटेनियम, ये जितने भी, सॉरी टाइटेनियम तो है ही नहीं, यूरेनियम, ये तीन ऐसे हैं जो रेडियो एक्टिव है, लेकिन टाइटेनियम जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है। टाइटेनियम एक एलिमेंट है, एक धातु है जो कि एक मेटल है जो कि रेडियो एक्टिव नहीं होता। और ये तो कई बार पूछा भी गया है कि यूरेनियम, प्लूटोनियम और थोरियम ये क्या है, तो ध्यान रखना ये रेडियो एक्टिव है, जबकि टाइटेनियम एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है, क्या कह रहा है भाई? तो इसका जो जवाब पर कह रहा है उसको पढ़ते हैं। पदार्थों के कण स्थिर अवस्था में होते हैं, तो ये तो बिल्कुल सही है, स्थिर अवस्था में तो होते ही हैं। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, जी बिल्कुल होता है, आपने पढ़ा भी होगा कि सॉलिड के बीच में स्थान कम होता है, लिक्विड के बीच में थोड़ा ज़्यादा होता है और गैस के बीच में बहुत ज़्यादा होता है, तो ये तो होता ही है। पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, देखते हैं पदार्थ के कण बहुत छोटे हैं या नहीं होते, क्या होते हैं नहीं होते, देखते हैं। पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, तो जी हाँ बहुत छोटे होते हैं, आपको याद होगा डाल्टन का वो वाला स्टेटमेंट। और चौथा कह रहा है कि पदार्थों के कण के एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो बिल्कुल अट्रैक्ट करते ही हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के माध्यम से एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसमें गलत क्या है, तो गलत ये है कि पदार्थों के कण स्थिर अवस्था में होते हैं, भाई पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में नहीं होते हैं, वो मूवमेंट करते रहते हैं, इधर उधर जाते रहते हैं। और आप लोगों ने पढ़ा भी होगा ब्राउनियन मोशन, ये ब्राउनियन मोशन ने तो साफ तौर पे बताया है कि पदार्थों के जो कण होते हैं वो मोशन करते रहते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि दो या अधिक तत्वों के योग से क्या बनता है, तो भाई यौगिक बनता है, कंपाउंड बनता है। दो या अधिक तत्वों के योग से क्या बनता है, तो कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है, यौगिक का फॉर्मेशन होता है। अगला प्रश्न कह रहा है कि कार्बन के निम्न अपरूपों में से धातु विज्ञान के अपचयन एजेंट के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following allotropes of carbon is used as reducing agent in metallurgy. तो ध्यान रखना है कोक का इस्तेमाल जो है वो किसके लिए किया जाता है, मेटालर्जी के तौर पे रिड्यूसिंग एजेंट में किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि what is the, uh, which of the following is use for the ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, पानी को कीटाणु रहित करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? तो ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। लो मैंने फार्मूला भी लिख दिया। तो ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल पानी को डिसइंफेक्ट करने के लिए करते हैं, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है कार्बन के एक मोल में कितने परमाणु होंगे? तो ध्यान रखना है कार्बन के एक मोल हो या हाइड्रोजन के एक मोल हो, किसी के भी एक मोल हो, एक मोल में एटम की संख्या हमेशा zero point six six point zero two two into ten to the power twenty three होता है। और ये किसने बताया है? तो ये एवागाड्रो ने बताया है, इसलिए इस डिजिट को आप क्या बोलते हो? एवागाड्रो नंबर बोलते हो। और अपना सही जवाब है option B six point zero two into ten to the power twenty three. अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा कार्बन का यौगिक नहीं है? तो ध्यान रखना है कार्बन का यौगिक कौन सा नहीं है, संगमरमर नहीं है, डोलामाइट नहीं है, चौक नहीं है, लेकिन हीरा तो है ना, हीरा तो कार्बन का ही एक अपरूप है, इसलिए ये गलत ऑप्शन हो गया, इसलिए रेलवे ने दिया है ऑप्शन डी सही है इसका। ठीक है, अगला सवाल क्या है? अगला सवाल कह रहा है कि निम्नलिखित में किसमें पुलों, लोहे के जंग और धातुओं में बनी सभी वस्तुओं को नुकसान पहुंचता है? Which of the following causes the damages to the bridge, iron railings and all object made by the metals. मतलब सीधी सी बात है, अगर जंग लग जाए तो इनको नुकसान पहुंचता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा जंग। जंग से तो सबको नुकसान होता है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। कैसे पहचानेंगे? तो ध्यान रखना है कि जो भी सिंगल बॉन्डेड कंपाउंड होता है वो सैचुरेटेड होता है, और जो भी डबल या ट्रिपल बॉन्डेड कंपाउंड होता है वो अनसैचुरेटेड होता है। तो ब्यूटेन को अगर आप देखोगे तो ब्यूटेन का फॉर्मूला बनता है C H three bond C H two bond C H two bond C H three, single bonded compound है। प्रोपेन भी सिंगल बॉन्डेड कंपाउंड है, पेंटेन भी सिंगल बॉन्डेड कंपाउंड है। लेकिन इथाइन को जब आप देखते हो तो इथाइन का फॉर्मूला ही होता है C H two double bond C H two, sorry ethyne है ना, तो इथाइन का मतलब हो गया C H triple bond C H, ये हो गया इथाइन। ठीक है, तो अभी क्या है कि अगर जब भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड जब आ जाए तो उसको आप किससे फॉर्म कर देते हो, वो आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हो जाता है। इस चीज को दिमाग में रखना है। मित्रों हम आगे बढ़ें उससे पहले हम आपको बता दें कि Unacademy लेकर आया है आप लोगों के लिए ग्रुप डी के एग्जामिनेशन को पास करने का सबसे आसान और सबसे सरल तरीका। करना क्या है? करना यह है कि आपको Unacademy के जो वेरियस कोर्सेज चल रहे हैं आप उसमें इनरोल्ड हो सकते हैं। अगर आपको रेलवे ग्रुप डी की तैयारी करनी है और इस बार ही रिजल्ट देना है तो, क्योंकि अगर आप रिजल्ट देना चाहते हो तो Unacademy अभी के समय में भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म है, जहां आपको मिल रहा है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर की टीम से पढ़ने का एक जगह पर बिना हैरान परेशान हुए बगैर पढ़ने का मौका। क्या करना होगा? करना ये होगा कि आपको जाना होगा हमारे YouTube के डिस्क्रिप्शन में, वहां आपको मिल जाएगा Unacademy ऐप को डाउनलोड करने का लिंक। वहां से आप Unacademy ऐप को डाउनलोड करें और जब आप वहां से किसी भी कोर्स को परचेज करते हो, किसी भी कोर्स को परचेज करते हो, तो वहां पर आप हमारा कोड लगाइए। हमारा कोड है AS2021, मैं लिख भी देता हूं AS2021। और जब आप इस कोड को लगाते हो तो आपको मिलता है इस कोर्स पे 10% तक का डिस्काउंट। चलिए आप इंजॉय कीजिए इस कोर्स को, तब तक हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में कौन से यौगिकों में एक डबल बॉन्ड है। तो डबल बॉन्ड क्या होगा देख लेते हैं। तो डबल बॉन्ड इथेन में तो नहीं होता। देखो समझो, जिसमें भी ए एन ई अंत में होगा वो सिंगल बॉन्ड है, जिसमें भी अंत में ई एन ई होगा वो डबल बॉन्ड है, और जिसके भी अंत में वाई एन ई होगा वो ट्रिपल बॉन्ड है। तो ई एन खोज लो किसके अंत में है, तो आपको दिख रहा है कि ई एन ई किसके अंत में है, तो इथीन के अंत में। इथीन का फॉर्मूला ही होता है C H two double bond C H two, मतलब सही जवाब हो जाएगा इथीन। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अपना अगला प्रश्न है कि लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाले लाल भूरे रंग का गैस का नाम बताइए। Name the reddish brown gas evolved when lead nitrate is heated strongly. तो क्या देता है? तो वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देता है, एन ओ टू देता है। तो दिमाग में रखना, ये पूछा हुआ रेलवे का कई बार का सवाल है, मतलब इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा तत्व मेंडलीफ के आवर्त सारणी में से ईका एल्यूमिनियम की जगह लेता है? तो ध्यान रखना है कि गैलियम जो है वो ईका एल्यूमिनियम की जगह लेता है। ये कई बार पूछा गया है और मतलब कि इंपॉर्टेंट है, आप इसको ऐसे समझ लीजिए। अभी जो सबसे अधिक बार पूरे के पूरे सीरीज में मेरे को मिला है, जो सवाल बार बार पूछा गया वो यही था कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं। तो ध्यान रखना है ड्राई आइस को सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड बोला जाता है और ये रेलवे ने कई बार पूछा है। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है कि non metal oxides are usually, अधातु ऑक्साइड आमतौर पे किसके बने होते हैं? तो ये एसिडिक होते हैं, वो एसिड्स के बने होते हैं। दिमाग में रखना है, पूछा हुआ सवाल है। अगला सवाल क्या कह रहा है कि the chemical formula of propane. तो बाबू प्रोपेन का फार्मूला जो होगा एक मिथेन, एक इथेन और एक प्रोपेन, मतलब तीन कार्बन जिसमें भी हो वो प्रोपेन है। तो तीन कार्बन आपको दिख रहा है सी थ्री एच एट, मतलब ऑप्शन सी जो है वो अपना बिल्कुल है सही जवाब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस धातु को चाकू के द्वारा आसानी से नहीं काटा जा सकता है? तो देख लो पोटासियम हो चाहे सोडियम हो, ये तो बहुत आसानी से कटते हैं। लिथियम को भी काटा जा सकता है, लेकिन एल्यूमिनियम आपने कभी नहीं देखा होगा किसी को कि चाकू से काट रहा है, वो हमेशा इसके लिए क्या करते हैं, छेनी हथौड़ी का इस्तेमाल करते हैं। ये तो कॉमन सेंस से भी आप जवाब दे सकते थे। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी धातु ठंडे या गर्म पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? तो एल्यूमिनियम ना ठंडे पानी के साथ गर्म का प्रतिक्रिया करता है, ना गर्म पानी के साथ प्रतिक्रिया करता है। और इसीलिए आप देख भी रहे होंगे कि आजकल जो ज़्यादातर ब्रिजेज होते हैं, जो सेतु होते हैं, वो इसी का बनाया जाता है एल्यूमिनियम का। क्यों? क्योंकि इसमें ना जंग लगता है, ना ही कोई प्रतिक्रिया होती है कभी, मतलब एल्यूमिनियम जो है वो किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता है। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है किसी विद्युत परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो ध्यान रखना है कि विद्युत परिपथ में कोई भी विद्युत प्रवाह होता है तो वो इलेक्ट्रॉन के कारण होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का काम क्या होता है, सेल के बाहर घूमना। तो क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन की गति के कारण विद्युत प्रवाह संभव है।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि ऐसी कौन से धातु ऑक्साइड है जो अम्लों के साथ साथ क्षारों के साथ भी प्रतिक्रिया करती है? तो देखो, जो अम्ल और क्षार दोनों के साथ प्रतिक्रिया करे उसको आप बोलते हो एम्फोटेरिक ऑक्साइड। कई बार पूछा है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहा जाता है। मित्रों हम आगे बढ़े उससे पहले हम आपको बता दें, हमारी टीम ने बनाया है आप लोगों के लिए एक ब्रह्मास्त्र पैकेज। ये ब्रह्मास्त्र इसलिए है क्योंकि यहाँ से आपको मिलता है रेलवे ग्रुप डी के पूछे हुए सारे प्रीवियस ईयर के प्रश्न, जो आपको हर ओकेजन हर समय काम करने वाला है। और ये सबसे अधिक पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो इस बार भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। कैसे इस किताब को आप खरीद सकते हो? इस किताब को खरीदने के लिए आपको जाना होगा हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन पे, वहां से आपको मिलेगा एक लिंक, आप उसके माध्यम से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो कम से कम पेमेंट पे करके। बस अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you.